Hello everyone, आज हम देखेंगे प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना के important MCQs प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना के बारे में पहले वीडियो में explain किया गया है अगर किसी ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो link description box में है आप जाके देख सकते हैं उसके बाद MCQs बनाने की कोशिश करें तो चली start करते हैं हमारे question number 1 से प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना stands for options है A. प्रधानमंत्री समृध्धी योजना B. प्रधानमंत्री क्रिशी संचार योजना C. प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना या D. प्रधानमंत्री क्रिशक सिचाई योजना तो इस question का correct answer हो option C. प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना Question 2. What is the motto of प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना का सिध्धान्त क्या है? Options है A. Per drop, more crop B. More irrigation, more crop C. हर खेत को पानी D. Watershed Development इस question का correct answer Option C. हर खेत को पानी है Question 3 प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना was launched on which year? प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना का प्रारम किस साल हुआ? Options है A. 2016 B. 2018 C. 2015 D. 2017 तो इस question का correct answer Option C. 2015 प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना का प्रारम 1. July 2015 को हुआ था Question 4 प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना was implemented by the Central Government for the period प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना को लागू केंद्र सरकार के द्वारा कब से कब तक के लिए किया गया था? Options है A. 2015 2016 2019 B. 2016 2017 2021 C. 2014 2015 2018 2019 D. 2013 2014 2017 2018 तक इस question का correct answer Option A. 2015 2016 2019 20 तक प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना को केंद्र सरकार के द्वारा लागू किया गया था Question 5 Which of the following is not true about the प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना? प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना के बारे में इन में से कौन सा सही नहीं है? Options है A. Expansion of Cultivable Area Under Irrigation क्रिशी योग्य भूमी को सिंचित छेतर के अंतरगत बढ़ाना B. Reutilization of Treated Municipal Waste Water Municipal Waste Water को ट्रीट करके फिर से उप्योग में लाना C. To Boost Water Use Efficiency Water Use Efficiency को बढ़ाना D. Remove Traditional Irrigation Water Bodies पुराने Irrigation Water Bodies जैसे की कुवे, तला, पॉंड ये सारों को हटाना C. इस Question का Correct Answer है Option D. Remove Traditional Irrigation Water Bodies जो पुराने कुवे, तला, पॉंड जो भी है उनको हम हटाते नहीं है हम इस योजना के अंतरगत उसका नवीनी करण उसकी मरमत करते हैं Question 6. Under which scheme the Micro Irrigation Project हर खेत को पानी को प्रारम किस स्कीम के अंतरगत किया गया? Options है A. राजीव कांधी Micro Irrigation Scheme B. प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना C. Rural Infrastructural Development Fund D. Command Area Development Program इस Question का Correct Answer है Option B. प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना इस योजना के अंतरगत, Micro Irrigation Project हर खेत को पानी को प्रारम किया गया Question 7. What is the funding pattern अंडर प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना between center and state? प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना का funding pattern केंद्रो राज के बीच कितना है? Options है A. 75 Ratio 25, B. 60 Ratio 40, C. 90 Ratio 10 ये D. 80 Ratio 20 इस Question का Correct Answer है Option A. 75 Ratio 25 Question 8. Accelerated Irrigation Benefit Program AIBP Component of प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना comes under which ministry? त्वरिट सिचाई लाब कारिक्रम जो की एक component है प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना का किस मंत्राले के अंतरगत आता है? Options है A. Ministry of Rural Development B. Ministry of Agriculture and Farmers Welfare C. Ministry of Water Resources ये D. Ministry of Jal Shakti Question 9. प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना किन components को जोड कर दयार किया गया है? Options है A. Accelerated Irrigation Benefit Program B. हर खेत को पानी C. Watershed Development B. Convergence with Manrega ये E. All This question का correct answer is option E. All Question 10. Name the mobile app launched for geotagging of the components of the प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना के components की geotagging करने के लिए कौन सी mobile app को launch किया गया है? Options है A. PM किसान एप B. भुवन एप C. किसान सुविधा एप या D. पुशा क्रिशी एप प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना के components जैसे हर खेत को पानी, watershed development पर, drop, more crop के अंतरगत जितने भी कारे किये जाएंगे उन सभी कारे की geographical location, photo, map, video की जानकारी, geotagging से मिलती है latitude, longitude के माध्यम से किसी जगह की location जानी जाती है और Google Map के द्वारा उस जगह का पता भी लगाया जा सकता है इस question का correct answer है option B. भुवन एप question 11. What was the financial budget of प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना for the period from 2015-16 to 2019-20 प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना का financial budget 2015-16 से लेके 2019-20 तक क्या था options है A. 37,454 करोड option B. 93,068 करोड option C. 50,000 करोड option D. 4,000 करोड इस question का correct answer है option C. 50,000 करोड रुपीज option 12. Who approved the extension of प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना तिल्ट 2016-20 प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना को 2026 तक बढ़ाने की अनुमती किसके द्वारा दी गई है options है A. Expenditure Committee on Economic Affairs B. Agriculture Produce and Livestock Market Committee C. Cabinet Committee on Economic Affairs D. None This question का correct answer है option C. Cabinet Committee on Economic Affairs Question 13. How much subsidy is provided by the Government of India to the farmers for drip and sprinkler irrigation system भारत सरकार के द्वारा कितना सबसीडी, drip और sprinkler irrigation system से irrigation करने वाले किसानों को दी जा रही है options है A. 45% B. 40% C. 55% या D. 50% This question का correct answer है option C. 55% Question 14. How much budget was allocated for the component per drop more crop अंडर प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना for the year 2020-21 जानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना के अंतरगत, component, per drop, more crop के लिए कितना budget साल 2020-21 के लिए बाटा गया options है A. 4,000 करोड रुपीज, B. 3,000 करोड रुपीज, C. 5,000 करोड रुपीज, या D. 6,000 करोड रुपीज तो इस question का correct answer है option A. 4,000 करोड रुपीज करोड रुपीज